हेलो विल्कम दोस्तों मैं वो किशूर आप देख रहा हूं रादे बेट्स और आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले सेंपसंग गिलेक्स एफिप्टी टू एस 5G के अंदर एपस हाइड और अन हाइड कैसे करते हैं तो प्लीज वीडियो को बिना स्कीप के एंड आज तक देखे रहे हैं और आप हमारी चैनल पर नवहें तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब की जगा ताकि एसे वीडियो में आप तक पहुंचाते रहें तो आई चले देखते हैं तो दोस्तों यह हैं हमारे पास Samsung Galaxy A52s 5G तो गाइस सब्से पहले आपको ऐसे स्वाइप करना है जैसी ऐसे स्वाइप करोगे आप तो आपकी एप जो ओपन हो जाएगी फिने आप आपको थ्री डॉट पपे क्लिक और त्री डॉट पे गाइस जैसी क्लिक करोगे तो यह पे settings पर क्लिक करना है settings में दोस्तों जैसे जाओगे तो यहाँ पर आपको हाइड करने को मिल जाएगा यहाँ पर आपको क्लिक करना है अब दोस्तों इसमें से जो जो apps आपको हाइड करने उसको आपको चूज कर लेना है just example हम जो Amazon कर लेते हैं और ड्राइव and Facebook तो यहाँ पर फिर आपको done का option देखने को मिल जाता है यहाँ पर simply आपको done कर देना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी तीन apps जो हाइड हो चुकी है Facebook Amazon and drive तो कुछ इस तरीके से इस phone के अंदर जो आप apps हाइड कर सकते हो अभी दोस्तों उस apps को unhide करना है तो वह आप कैसे कर सकते हो तो सेम वही प्रोसेस है आपको three dot पर क्लिक करना है settings में चले जाना है यहाँ पर hide apps का option देखने को मिल जाता है यहाँ पर क्लिक करना है तो यहाँ पर फिर यहां से आपको done कर लेना है तो हमारी तीन apps जो वह अन हाइड हो चुकी है यहाँ पर आप देख सकते हो Amazon, Drive and Facebook तो कुछ इस तरीके से Samsung Galaxy A52s 5G के अंदर apps hide और unhide की जा सकती है तो यह उप्यों कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगे अगर आपका कोई भी सुझा हो तो हमें नीचे कमेंट सेक्षन में जरूर बताना अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो क्योंकि मैं रोजान ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ ठेंक्स पर वाचिंग दिस में वीडियो जाच के इस वीडियो में इतना है दोस्तों ठेंक्यू सो मुच बाबाबा फ्रेंड्स